Hello commandos, welcome to Biomentors Classes Online. I am Doctor Geetendra Singh. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पिछली क्लासेस में हमने क्या सीखा, हमने देखा कि बेसिक्स ऑफ Biology के बारे में बात किया हमने। हमने कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट के बारे में बात किया जिनको अब तक हम Physics या Chemistry का समझते थे। हमने देखा मैटर के बारे में, हमने देखा एनर्जी के बारे में, हमने देखा बॉन्ड्स के बारे में, हमने देखा एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में, थर्मोडायनामिक्स के बारे में बात किया हमने। और हमने एक बात हमें समझ में अच्छे से आई कि Biology में कई सारे ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जिनका संबंध Physics से भी है, Chemistry से भी है के। और मैं हमेशा कहता हूं आपसे कि लाइफ को यदि आप बिल्कुल फाइन लेवल पर जाकर देखेंगे ना, तो आपको वहां पर समझ में आएगा कि it's a combination of, it's a beautiful combination of so many chemical reactions, जिनको हम मेटाबॉलिक रिएक्शंस कहते हैं, ठीक है। तो चलिए, तो आगे के सफर में हम क्या करने वाले हैं, हम Living World चैप्टर जो 11th क्लास एनसीईआरटी का चैप्टर 1 है Living World, उसका आधा हिस्सा कवर करेंगे। अब आप बोलोगे सर आधा क्यों कवर करोगे, तो मैंने पहले भी आपसे कहा है कि एनसीईआरटी में जो Living World चैप्टर है उसका आधा हिस्सा जो है वो लिविंग लाइफ से जुड़ा हुआ है और आधा हिस्सा उसका जुड़ा हुआ है टैक्सोनॉमी से, बायोडाइवर्सिटी से। तो जो दूसरा हिस्सा है टैक्सोनॉमी वाला हिस्सा है, जब हम टैक्सोनॉमी पढ़ेंगे, वर्गीकरण पढ़ेंगे, तब पहले उसे कवर करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे हम के। तो जहां जैसी रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग बेटा हम पढ़ेंगे। तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं हर चैप्टर को ऐसे हिस्सों में तोड़ दूंगा, बिल्कुल नहीं ऐसा करूंगा, पर कुछ फंडामेंटल चैप्टर हैं जिनका एक हिस्सा समझ के हमें आगे बढ़ना पड़ेगा, फिर रिमेनिंग हिस्से के लिए दोबारा लौट कर हम आएंगे। बिलीव मी, यकीन रखिए, मेरा वाला क्रम फॉलो कीजिए, आपको चीजें ज्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएंगी। मैंने पहले भी आपसे कहा है कि आप यहां पर हैं कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के लिए, यहां पर आप Biomentors पर आप हैं कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, ठीक है ना। चलिए, तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Living World. और Living World में लेकिन हम सीधा सीधा जो है जैसा एनसीईआरटी में लिखा वैसे बात नहीं करेंगे हम। सबसे पहले हम इस बात को समझेंगे कि हमारी अर्थ पर जीवन कैसे बना, लाइफ कैसे आई यहां पर, ठीक है, एक लिविंग सेल कैसे अवतरित हुआ, कैसे वो प्रकट हुआ, कैसे लिविंग सेल जो यहां पर बना, उसको समझेंगे। क्योंकि देखिए पूरा का पूरा biology is like a beautiful story के, और स्टोरी आप ये मानकर चलिए कि यहां पर मैं एक कहानी बतलाने वाला स्टोरी टेलर हूं। मैं यहां पर एक कहानीकार हूं जो कहानी सुना रहा है आपको, स्टोरी टेलर हूं। और this is the story about the nature, story about the life, story about the living beings, ठीक है ना, क्लियर। चलिए तो कहानी में हम आगे बढ़ते हैं। तो देखो, सबसे पहले तो हम एक बात अच्छे से जानते हैं कि हमें अपने आसपास यदि जहां भी हम नजर डालें, अपने आसपास हमको बड़ी पैमाने पर हमको जो है वो बायोलॉजिकल ऑब्जेक्ट्स या लिविंग बीइंग दिखाई पड़ते हैं जो अलग-अलग तरह के होते हैं, डाइवर्सिफाइड तरीके होते हैं। तो हमने क्या वर्ड यूज किया, हमने कहा कि हमको अपने आसपास कई सारे बायोलॉजिकल एंटिटीज के, हमने कहा बायोलॉजिकल एंटाइटीज, ठीक है ना, ठीक। हमने कहा कई सारे हमको जो है वो जैविक ऑब्जेक्ट, बायोलॉजिकल ऑब्जेक्ट, या हम बोल सकते हैं कि हम ऐसा भी बोल सकते हैं इसको, हम इसको जो है वो लिविंग बीइंग क्यों नहीं बोल सकते इसको, हम हम लिविंग बीइंग कह सकते हैं। हमके हमें अपने आसपास कई तरह के जीवित जीव जो है वो दिखाई पड़ते हैं, जिनमें हमको बड़ी मात्रा में, बड़े पैमाने पर हमको जिनमें हमको डाइवर्सिटी दिखाई पड़ती है, मतलब वो अलग-अलग तरह के दिखाई पड़ते हैं। तो इस वर्ड को हमने क्या बोल दिया, हमने बोल दिया लिविंग बीइंग जो डाइवर्सिटी शो करते हैं, हमने बोल दिया बायोडाइवर्सिटी। ठीक है, एक वर्ड हमको समझ में आया। ये सब कीवर्ड्स होते हैं, याद रखना बेटा के। तो बायोडाइवर्सिटी मतलब ये कि हमारे आसपास आज, आज के प्रेजेंट सिनेरियो में हम बात करें तो हमारे आसपास जो है वो ग्रेटर बायोडाइवर्सिटी प्रेजेंट है। और ये जो बायोडाइवर्सिटी होती है ना, इसको भी यदि आप देखें तो अर्थ पर, ध्यान से बात सुना, अर्थ पर बायोडाइवर्सिटी का डिस्ट्रीब्यूशन भी इक्वल नहीं है। हमारी पृथ्वी पर भी, हमारी अर्थ पर भी बायोडाइवर्सिटी का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, जो वितरण है, वो एक समान नहीं है, कहीं पर अधिक है, कहीं पर कम है। जैसे कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ये जो फ्रॉग देख रहे हो आप, ये फ्रॉग कहां देखने मिलता है आपको? ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में देखने मिलता है, ठीक है। लेकिन ये फ्रॉग आपको जो है वो कहां देखने नहीं मिलेगा? एल्पाइन फॉरेस्ट पे, जो ऊंचे पहाड़ों पर बर्फीले जो, जो हिस्से होते हैं वहां आपको टुंड्रा टेगा, वहां आपको देखने ये नहीं मिलेगा। ठीक है, मतलब ये हुआ कि हमारी अर्थ पर बायोडाइवर्सिटी है, लेकिन ये बायोडाइवर्सिटी इस बात पर भी डिपेंड करती है कि किस तरह का वहां पर क्लाइमेटिक कंडीशन है, किस तरह का वहां पर टोपोग्राफी है, किस तरह का वहां पर जो है वो वेदर कंडीशन है, इस पर डिपेंड करती है। इसके मतलब ये हुआ इन्वायरमेंट बोल सकते हैं उसको, पर्यावरण पर निर्भर करता है वो। तो ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है कि अभी हमको इतना समझना है, हमारे पास दो पॉइंट सामने आए कि बायोडाइवर्सिटी का मतलब है कि हमारी अर्थ पर बड़े मात्रा में बायोडाइवर्सिटी प्रेजेंट है, जैव विविधता प्रेजेंट है, अलग अलग तरह के लिविंग बीइंग जो होते हैं डाइवर्सिफाइड तरह के होते हैं। हमने बायोडाइवर्सिटी वर्ड का इस्तेमाल किया और हमने यह भी कहा कि अर्थ पर बायोडाइवर्सिटी एक समान नहीं है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में सबसे अधिक बायोडाइवर्सिटी आपको देखने मिलती है। जैसे ही ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट से आप पोल की ओर जाते हैं, बायोडाइवर्सिटी में कमी आने लगती है। 12th class NCERT chapter biodiversity बिल्कुल दे रखा है, लेकिन ये फंडा यहां पर हम यदि दिमाग में डाल लेंगे ना तो वहां पर हमको ज्यादा ज्यादा स्ट्रेस नहीं देना पड़ेगा हमें, ठीक है। चलिए, तो अब हम देख रहे हैं कि हमारे सामने जो है अर्थ दिखाई पड़ रही है और हम जानते हैं कि अलग-अलग कॉन्टिनेंट दिखाई पड़ रहे हैं। जो ब्लू हिस्सा देख रहे हैं आप वो क्या है, वाटर रेड के। जो ग्रीन हिस्सा देख रहे हैं वो कॉन्टिनेंट है। आप देख रहे हैं आपको दिखाई पड़ रहा है अमेरिका के, आपको ऑस्ट्रेलिया, एशिया, अफ्रीका, ठीक है। हम जानते हैं कि हमारी अर्थ पर डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स है। कुछ ऐसे हैं जो ट्रॉपिकल, जो इक्वेटर पे जीरो डिग्री इक्वेटर के आस के पास पास में, कुछ ऐसे जो पोल्स की ओर है। जैसे हम कहते हैं कि ऑस्ट्रेलिया इज टुवर्ड्स दी, वो साउथ पोल की तरफ चलाता है उसका हिस्सा के सदर्न हेमिस्फीयर में। हम ऐसा साउथ पोल ना बोल के हम बोलते हैं सदर्न हेमिस्फीयर में, क्योंकि साउथ पोल पे क्या अंटार्कटिका है। फिर नॉ-, नॉर्थ तरफ जाएंगे आप तो आप देखेंगे कि आपको रशिया का ऊपरी हिस्सा जो है के और स्कैंडिनेवियन कंट्री आपको नॉर्थन हेमिस्फीयर में ऊपर तरफ आपको देखने मिलेंगी, ठीक है। खैर हम यहां पर पृथ्वी के, अर्थ के ज्योग्राफी के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम यहां पर बात कर रहे हैं कि लिविंग बीइंग जो है वो हमारी अर्थ पर प्रेजेंट है। क्या वाटर बॉडी में भी प्रेजेंट है? बिल्कुल सही बात है, हम जानते हैं मछलियां होती हैं, तमाम तरह के एक्वाटिक एनिमल होते हैं, वाटर बॉडी के अंदर भी वो प्रेजेंट है के, ठीक। अब इसका मतलब ये एक वर्ड मैं यूज कर रहा हूं यहां पर, बार बार मैं एक वर्ड यूज कर रहा हूं, मैंने कहा इन्वायरमेंट, ठीक है, मैंने वर्ड यूज किया इन्वायरमेंट के, तो ये इन्वायरमेंट हिंदी में इसको बोलते हैं हम पर्यावरण। अब ये क्या होता है, ठीक है, जब हम छोटी क्लास में थे तो एक डेफिनेशन पढ़ा करते थे हम, क्या पढ़ा करते थे हम? पर्यावरण वह आवरण या घेरा है जो चारों ओर से हमें घेरता है। Environment is that circle, that part, that, that is the thing that covers us from the everywhere के, तो हर जगह से कवर करता है वो पर्यावरण है। छोटी चौथी पांचवी क्लास में कोई पूछता था, यही डेफिनेशन थी हमारे पास में के, जोड़ तोड़ के उसको बोल दिया करते थे। एक्चुअली में कोई भी लिविंग बीइंग जो होता है वो क्या करता है, उसे क्या चाहिए, उसे जीवित रहने के लिए उसको ऑक्सीजन चाहिए, उसे वाटर चाहिए, फूड चाहिए उसको। तो उसके लिए क्या करता है वो अपने फिजिकल एनवायरनमेंट से इंटरेक्शन करता है। जब फिजिकल एनवायरनमेंट बोलते हैं तो वो हिस्सा क्या होता है, वो हमारी जमीन का, हमारी अर्थ क्रस्ट का, हमारी अर्थ का ऊपरी हिस्सा होता है, upper part of lithosphere. Litho मतलब होता है चट्टान, ठीक है, और हमारी अर्थ का ऊपरी हिस्सा जो होता है उसे हम लिथोस्फीयर कहते हैं, ठीक है। जो पानी भरा हुआ है जहां पे अर्थ में, यहां वाटर प्रेजेंट है, उसे हम हाइड्रोस्फीयर कहते हैं। उसके लिए क्या वर्ड यूज करते हैं, उसके लिए हम हाइड्रोस्फीयर वर्ड यूज करते हैं, ठीक है। और atmosphere जो वायुमंडल है उसके निचले हिस्से को, का, का, का जो होता है वो वहां पर जीव इंटरेक्ट करता है। भाई atmosphere में तो कई लेयर होती है, स्ट्रेटोस्फीयर होता है, मेसोस्फीयर होता है, तो वहां थोड़ी ना ऑर्गेनिज्म इंटरेक्ट करता है, वो तो atmosphere के निचले हिस्से में इंटरेक्ट करता है, ट्रोपोस्फीयर में इंटरेक्ट करता है, ठीक है। तो हमारे मतलब कहने का मतलब ये कि वो जगह जहां पर जीवित जीव इंटरेक्शन करते हैं, वे जगह जहां पर लिविंग बीइंग जीवित जीव अनन्य क्रिया करते हैं, जहां पर लिविंग बीइंग इंटरेक्शन करते हैं, वो क्या हो गया, हमारे atmosphere का निचला हिस्सा हो गया, हमारी अर्थ का लिथोस्फीयर का अपर पार्ट हो गया, और हाइड्रोस्फीयर पानी में सब लेवल पे करते हैं, वाटर में, डीप वाटर के अंदर भी, डीप ओशन के अंदर भी आपको जीवन के लक्षण देखने मिलते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये कि upper part of lithosphere, lower part of atmosphere और हाइड्रोस्फीयर तीनों मिलकर फिजिकल एनवायरनमेंट बनाते हैं और यहीं पर जीवित जीव जो है वो इंटरेक्ट करता है, ठीक है ना, क्लियर।
और जहां जहां पर हमारी अर्थ पर जहां जहां पर भी आपको जीवित जीव देखने मिलेंगे, लिविंग ऑर्गेनिज्म देखने मिलेंगे, उस हिस्से को क्या बोलोगे आप? बायोस्फीयर बोलोगे आप। क्या बोलोगे? बायोस्फीयर के। यानी जहां पर भी हमारी अर्थ पर जीवन प्रेजेंट है वो हिस्सा बायोस्फीयर है। और बायोस्फीयर क्या करता है बेटा? हम ऐसा बोल सकते हैं कि ये इसमें कुछ हिस्सा जो है वो लिथोस्फीयर का है, कुछ हिस्सा atmosphere का है, कुछ हिस्सा हाइड्रोस्फीयर का है। जहां जहां जीवन प्रेजेंट है वो सब बायोस्फीयर है, ठीक है ना, क्लियर। आप अर्थ का जो है वो एक क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं, आप देख रहे हैं उसके अलग हिस्सों को। तो हमने केक के पीस के समान इसे निकाला हुआ है। हम क्या देख रहे हैं? हम देख रहे हैं बीच में कोर है जो जहां पर जो है वो एकदम जो है वो हार्ड कोर है, जो कि जो है वो तपता हुआ होता है, एकदम जो है वो वेरी हाई टेम्परेचर होता है। उसके ऊपर मेंटल है लिक्विड पार्ट में। कोर पर चूंकि दबाव अधिक, इसलिए कोर जो है वो सॉलिडिफाई है और वेरी हॉट हटके, जबकि मेंटल जो है वो लिक्विड फॉर्म में होता है तकरीबन के, ठीक है, पिघला हुआ लावे के समान होता है। और फिर क्या देख रहे हैं, सबसे ऊपर हमको अर्थ क्रस्ट जो है उनको दिखाई पड़ रही है के, ठीक। तो बायोस्फीयर वो जगह है जहां पे जीवित जीव हमको मिलते हैं। हाइड्रोस्फीयर वाटर वाला जगह है। लिथोस्फीयर जो है वो हमारी अर्थ का, हमारे अर्थ का ऊपरी जो, जो लिथोस्फीयर जो है वो अब ऊपरी हिस्सा होता है, अपर पार्ट होता है, जिसे हम अर्थ क्रस्ट कहते हैं के। और जो atmosphere है उसका निचला हिस्सा वो जगह होती है जहां पर जीवित जीव इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है ना, क्लियर। अब आप बोलोगे सर ये सब क्यों बता रहे हो? क्योंकि देखो बेटा, लाइफ के बारे में यदि जानना है तो आपको एनवायरनमेंट और अर्थ पे क्या इंटरेक्शन चल रहा है वो आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये अर्थ का जो सेंट्रल पार्ट है, कोर है, यहाँ पे हाई दबाव होता है, हाई प्रेशर होता है, अधिक दबाव होता है, इसलिए इसको हम बेरीस्फीयर कहते हैं। बेरी वर्ड प्रेशर के लिए यूज करते हैं, बेरी वर्ड हम प्रेशर के लिए इस्तेमाल करते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। फिर और इस पार्ट को जो अर्थ का कोर होता है उसे हम निफे कहते हैं, क्योंकि यहां पे हमको निकिल और आयरन, यहां पे हमको निकिल और आयरन हमको अधिक मात्रा में देखने मिलता है, इसलिए इसको निफे कहते हैं। मिडिल पार्ट को हम क्या बोलते हैं? मेंटल कहते हैं, पायरोस्फीयर कहते हैं। यहां पे लावा होता है बड़ी मात्रा में, के पिघला हुआ होता है, तो ये मेंटल या पायरोस्फीयर होता है, इसे हम सीमा कहते हैं। यहां पर हमको क्या होता है? सिलिकॉन, यहां पे हमको सिलिकॉन एंड मैग्नीशियम, सिलिकॉन और मैग्नीशियम हमको यहां पे बड़ी मात्रा में देखने मिलता है, मैग्नीशियम को बड़ी मात्रा में देखने मिलता है, ठीक है। सबसे ऊपर वाला पार्ट अर्थ क्रस्ट कहता है, जिसको हम लिथोस्फीयर कहते हैं, इसे हम सियाल भी कहते हैं, क्योंकि यहां पे हमको सिलिकॉन और एल्यूमिनियम, सिलिकॉन और एल्यूमिनियम हमको जो है वो बड़ी मात्रा में देखने मिलता है। कि सिलिकॉन एंड एल्यूमिनियम हमको बड़ी मात्रा में यहां पर देखने मिलता है, इसको हम सियाल भी कहते हैं, ठीक है, ठीक है। सिलिकॉन एंड एल्यूमिनियम हमको जो है वो बड़ी मात्रा में यहां पर देखने मिलता है, ठीक है। अर्थ का वाटरी पार्ट हाइड्रोस्फीयर कहलाता है और गैसियस पार्ट को हम atmosphere कहते हैं, ठीक है ना, क्लियर। चलो यहां तक तो बात समझ में आई कि अर्थ में क्या है, क्योंकि देखो जब तक हम ये नहीं, हम एक जो है खुले दिमाग से ये नहीं समझेंगे कि लाइफ प्रेजेंट है कहां पर, तो लाइफ को समझना मुश्किल है। हमेशा पूरा Biology है, चाहे Physics है, चाहे Chemistry है, सब में एक तार छिपा हुआ है कि हर विषय में एक तार छिपा हुआ है। उस तार को पकड़कर आप आगे बढ़ेंगे ना तो पूरी गुत्थी सुलझ जाएगी।
ठीक है, कभी होता ना, देखा आपने कभी धागे उलझ जाते हैं और उलझे धागों को सुलझाने के लिए हम उसका एंड ढूंढते हैं, फिर वहां से उसको हम ओपन करते हैं ताकि उलझन कम हो जाए। यदि आप बीच में से कहीं से खींचेंगे तो उलझन और बढ़ जाएगी। बस वही दिक्कत होती है कि जब हम पढ़ने बैठते हैं तो हम सोचते हैं हम जो हमारे पास टेक्स्ट बुक में जो चैप्टर लिखा हुआ है रट लें इसको, रटना बंद, सीखना चालू, समझ गए ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा प्रेजेंट atmosphere किस तरह का है, हमारा वर्तमान वायुमंडल किस तरह का है, यह भी जानना जरूरी है। हमारा प्रेजेंट atmosphere किस तरह का ये जानना भी जरूरी है। ठीक है, देखिए अब यहां पर क्या ध्यान रखना है हमको, हमको यहां पर ध्यान रखना है कि हमारे atmosphere में सबसे अधिक मिलने वाली गैस क्या है, कि हमारे atmosphere में सबसे अधिक पाई जाने वाली गैस क्या है, और वो गैस होती है नाइट्रोजन। ठीक है, and very important thing is that कि ये जो नाइट्रोजन है 78.03%, this is the exact nitrogen percentage जो हमारे atmosphere में है। ये बड़े काम की है, ये it is behaving, it is very less reactive gas, it is very less reactive gas. और यही वो गैस है जो ऐसा होता है, यदि देखिए सोचिए, इमेजिन कर रहे हैं कि हम ऑक्सीजन का परसेंटेज नाइट्रोजन से बदल दें, मान लो ऑक्सीजन को हम 78% कर दें तो मालूम क्या होगा, आपने माचिस की एक तिली ली, आपने माचिस की एक तिली ली, आपने उसको जैसे ही जलाया आपने धमाका हो जाएगा। Oxygen is highly inflammable, oxygen जो है वो जो है वो इन्फ्लेमेबल गैस है के, तो ऑक्सीजन जो होती है उस ऑक्सीजन से को, को, को की रिएक्टिविटी को कम करने के लिए नाइट्रोजन प्रेजेंट है बड़ी मात्रा में। प्रकृति में, हमारे नेचर में जो atmosphere का नेचुरल कॉम्बिनेशन है ना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये इसमें डिस्टर्ब करेंगे आप तो प्रॉब्लम हो जाएगा। ठीक है, हम समझ गए कि 78.03% नाइट्रोजन है। नंबर दो पर ऑक्सीजन है यहां पे 20.83%, रफली हम 21% कहते हैं। 20.83% इज द ऑक्सीजन के, and this is the vital air के। ऑक्सीजन के लिए हम वर्ड यूज करते हैं वाइटल एयर। ऑक्सीजन के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं, इसके लिए हम वाइटल एयर वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं, के इंपॉर्टेंट है। Vital air is the oxygen. ठीक है, अब जीवित जीवों को चाहिए पड़ती है, एरोबिक रेस्पिरेशन में चाहिए पड़ती है। ऑक्सीजन जो होता है वो एरोबिक रेस्पिरेशन में, वायवीय श्वसन में सबसे आखिर में इस्तेमाल होता है। रिमेंबर my word के दिमाग में रखिए इस बात के, मैंने क्या बोला कि जो जीवित जीव एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं, वायवीय श्वसन करते हैं, वे बगैर ऑक्सीजन के ऐसा नहीं कर सकते हैं। और ऑक्सीजन जो है वो रेस्पिरेशन की सबसे आखिरी स्टेप में इस्तेमाल होता है। अब कहां होता है, कैसे होता है, हम आगे बात करेंगे इस बारे में। ठीक है, दिमाग में रखना जो बातें बता रहा हूं, जितनी बातें मैं लेक्चर के दौरान आपसे कहता हूं सब दिमाग में डाल लीजिए उसको, ठीक है। हर चीज एक एमसीक्यू है, क्वेश्चन है।
अब कुछ जो इंफॉर्मेशन मैं आपसे ड्यूरिंग क्लास कहता हूं वो आपके मोस्ट ऑफ द एमसीक्यू को सॉल्व करती है, और कुछ इंफॉर्मेशन जो मैं आपको लेक्चर के अलावा बिटवीन द लेक्चर बोलता हूं आपसे, जिसका संबंध सब्जेक्ट से थोड़ा कम होता है, वे आपके जीवन के प्रश्नों को हल करती है। किसको? लाइफ के क्वेश्चंस को हल करती है, ठीक है ना। यू आर अंडर, याद, याद रखिए, you are not in a tuition. आप एक ट्यूशन में नहीं है, आप एक कोचिंग में नहीं है, आप एक मेंटोरशिप में हैं। यहां पर आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा बेटा। हमारे हर टीचर, हमारे Physics के टीचर, Chemistry के सर बहुत कुछ आपको सिखाएंगे इस, अ, सफर के दौरान के। अब फिर नंबर तीन पे कौन सा गैस है? झट से बोल दिया CO2, नहीं, आपके सामने दिखाई पड़ रहा है। नंबर तीन पे सबसे अधिक जो गैस प्रेजेंट है वो है आर्गन हमारे atmosphere में के 0.94%, और इसके बाद आता है नंबर CO2 का के CO2 का परसेंटेज जो है it is very very important के, it is very very important के, तो 0.036% के सही है के 0.036% is the amount of CO2 present in the atmosphere. और CO2 को क्या बोलते हैं हम? CO2 को हम बोलते हैं फिक्स्ड एयर बोलते हैं, इसको फिक्स्ड एयर कहते हैं। कि आप सोचिए इतना कम CO2 का परसेंटेज है और ये थोड़ा सा भी बढ़ता है ना तो ग्लोबल वार्मिंग होता है, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ने लगता है। आप सोचिए, क्लियर। फिर अदर वेपर्स, जो अदर गैसेस हुए और वाटर वेपर्स हुए, डस्ट हुआ, वो एक परसेंट से कम हमारे atmosphere में प्रेजेंट होता है के। और वाटर वेपर्स के याद रखिए, वाटर वेपर्स हुए, CO2 हुए, ये बड़े इंपॉर्टेंट गैसेस हैं जो कि हमारे अर्थ के टेम्परेचर को मेंटेन रखते हैं, एक ब्लैंकेट के समान, कंबल के समान, ठीक है। ग्रीन हाउस इफेक्ट देते हैं ये। ये ग्लोबल वार्मिंग के लिए जो रिस्पॉन्सिबल गैस है वो है CO2, वो है मीथेन, वो है वाटर वेपर्स भी, यस, एंड नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स। अगेन क्वेश्चन NEET का क्वेश्चन है। चलिए अब क्या देख रहे हैं आप? आप देख रहे हैं एक एनिमेशन में आपको दिखाई पड़ रहा है लाइटनिंग के, आपको बिजली चमकती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह कि ये जो इलेक्ट जो आप देख रहे हैं, इस, जो आप देख रहे हैं कि आपको जो है वो बिजली चमकती हुई दिखाई पड़ रही है आपको के, तो इसका मतलब क्या है के, एंड जो थंडरस्टॉर्म दिखाई पड़ रहा है इसका, इनका मतलब क्या है इनका के। एक्चुअली बेटा ये जो है it is one of the very important source of energy के, ये ऊर्जा का एक बड़ा इंपॉर्टेंट सोर्स है के। कैसी एनर्जी के, ये वो एनर्जी का सोर्स है जो हमारे atmosphere, जो हमारे, जो हमारा जो atmosphere है उस atmosphere में जो गैसियस पार्टिकल प्रेजेंट है उनको तेजी से रिएक्ट करने के लिए ये, ये प्रेरित करता है के it induces them to react with each other के। अभी तो आपको बता दूं मैं, अभी तो हमारा atmosphere जो है उसमें लाइटनिंग जो है, बिजली का चमकना, लाइटनिंग जो है वो काफी कम हो चुका है, ठीक है। लेकिन जब अर्थ बनी थी, अर्थ का टेम्परेचर हायर साइड था, उस जमाने में जो है, उस जमाने में क्या था, उस जमाने में जो है वो लाइटनिंग काफी अधिक हुआ करती थी। यह बात है बहुत पहले की, कह रहे हैं हम मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले की हम बात कर रहे हैं। And it is one of the important source. और आज भी, आज भी जो लाइटनिंग होती है ना, आपको पता है क्या होता है? लाइटनिंग होती है ना, तो जो नाइट्रोजन गैस के पार्टिकल प्रेजेंट है हमारे atmosphere में, वो ऑक्सीजन से क्रिया करते हैं, नाइट्रेट बन जाता है atmosphere के अंदर भी। यस, नाइट्रेट का फॉर्मेशन हो जाता है। ठीक, अब नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे। अब ये स्लाइड थोड़ा सा ब्लैक हो गया यहाँ पे, लेकिन चलिए मैं लिखता जाता हूं उसमें। आ, तो देखिए, अब यहां पे यदि हम इसको Primitive atmosphere से कंपेयर करें, इसको हम कंपेयर करते हैं प्राचीनतम वायुमंडल से कंपेयर करते हैं, Primitive atmosphere से कंपेयर करते हैं, तो क्या फर्क है? आज का हमारा जो atmosphere है, आज का जो हमारा atmosphere है, उस atmosphere में सबसे अधिक रिएक्टिव गैस कौन सा है? ठीक है, मैं आपसे सिंपल सा क्वेश्चन किया कि आज का हमारा जो atmosphere है, उस atmosphere में सबसे अधिक रिएक्टिव गैस कौन सा है, तो आपका आंसर होना चाहिए oxygen. Nitrogen is almost non reactive, is almost non reactive. Okay, oxygen is highly reactive. इसलिए हमारा प्रेजेंट atmosphere क्या है? ऑक्सीडाइजिंग atmosphere है। हमारा वर्तमान वायुमंडल क्या है बेटा? हमारा प्रेजेंट atmosphere क्या है? ऑक्सीडाइजिंग atmosphere है। और याद रखना, ऑक्सीडेशन में गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है या लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है? आप बताओ, बताओ क्या होता है? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है या गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है? ऑक्सीडेशन में लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। और जब चीज का लॉस होगा तो चीज बनेगी या टूट जाएगी? अरे सिंपल फंडा यार, जब किसी चीज का लॉस होगा तो वो चीज बनेगी या टूट जाएगी? टूट जाएगी लॉस होने पे तो भाई नुकसान होगा तो खत्म हो जाएगी चीज एक दिन वो, है ना। ठीक, रिडक्शन क्या चीज है? रिडक्शन होता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो कोई चीज को यदि बनाना है तो गेन करना पड़ेगा कि लॉस करना पड़ेगा? गेन करना पड़ेगा। इसीलिए रिडक्शन बनाने वाली चीज है, ऑक्सीडेशन तोड़ने वाली चीज है। तो क्या हमारा प्रेजेंट atmosphere जीवन को बना सकता है अपने आप से? मतलब जो केमिकल्स हैं, ध्यान से, जो केमिकल्स हैं उन केमिकल्स से वो लाइफ को प्रोड्यूस कर पाएगा क्या? हमारा प्रेजेंट atmosphere दिए गए कुछ केमिकल से अपने आप लाइफ को प्रोड्यूस कर पाएगा क्या? नहीं कर पाएगा, क्योंकि इसकी प्रकृति ही नहीं है। उसकी प्रकृति है तोड़ने की, तोड़ने की, तोड़ने की, इलेक्ट्रॉन को निकालने की, निकालने की, निकालने की, और ऑक्सीडेशन से चीजें टूट जाती, खराब हो जाती, खत्म हो जाती। तो प्रेजेंट atmosphere तो ये काम नहीं करेगा। Origin of life present atmosphere में नहीं हो सकता है। लाइफ कैन सस्टेन, बट मैं क्या बात कर रहा हूं? मैं origin of life की, जीवन की उत्पत्ति की बात कर रहा हूं। तो प्रेजेंट atmosphere में अपने आप से केमिकल से लाइफ का बनना पॉसिबल नहीं है। इसे बोलते हैं ए बायोजेनेसिस। क्या बोलते हैं? आजीवात जीवोत्पत्ति, ए बायोजेनेसिस, वो पॉसिबल नहीं है।
ठीक है, अब आते हैं हम कंपेयर करते हैं Primitive atmosphere से कंपेयर करते हैं कि प्राचीनतम वायुमंडल किस तरह का था। तो हम कहते हैं कि जो प्राचीनतम वायुमंडल की यदि हम बात करें तो हम कहते हैं कि जो हमारा प्राचीनतम वायुमंडल था वो क्या था, वो था रिड्यूसिंग। के मैं इसको लिखता हूं ठीक से, के मैं लिखता हूं पे, ये था रिड्यूसिंग atmosphere. ठीक है, क्या था ये? ये था रिड्यूसिंग atmosphere के प्राचीनतम वायुमंडल जो था वो हमारा रिड्यूसिंग atmosphere था। और जो अपचायक वायुमंडल था उसमें याद रखिएगा कि इस समय, इस समय जो हमारा, और ये आ, हम कह रहे हैं कि ये मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले की बात है कि जो Primitive atmosphere था उस समय फ्री ऑक्सीजन नहीं थी, ठीक है, फ्री ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं थी उसमें, ठीक है। उसमें जो मेन गैस थी वो क्या थी? मेन गैस थी उसके अंदर मेन गैस थी हाइड्रोजन मेन गैस थी, वाटर वेपर्स मेन गैस थे इसके अंदर, मीथेन प्रेजेंट था, अमोनिया प्रेजेंट था, carbon dioxide present sir, carbide present sir, hydrogen cyanide present sir, ठीक है, ये सब प्रेजेंट थे, अटेंडेंस लगा रहे हैं। एंड Primitive atmosphere में जो गैसेस प्रेजेंट थी वो थी hydrogen, water vapours, methane, ammonia, carbon dioxide, carbides और हाइड्रोजन साइनाइड, ये गैसेस प्रेजेंट थी उस समय, ठीक है ना, क्लियर। और जो Primitive atmosphere था वो रिड्यूसिंग atmosphere था, ठीक है। और रिड्यूसिंग में क्या होता है कि यहां पे चीजें क्रिएट होती है, ऑक्सीडाइज जो, जो हम कहते हैं कि रिड्यूसिंग atmosphere में जो चीजें हैं वो बनती हैं, केमिकल्स बनते हैं, इसलिए CO2 का रिडक्शन होता है तो शुगर मॉलिक्यूल बनता है। सोचो बात को, CO2 का रिडक्शन होता है शुगर मॉलिक्यूल बनता है, वाटर का ऑक्सीडेशन होता है तो टूट जाता है वाटर, हाइड्रोजन अलग निकल गया, ऑक्सीजन अलग निकल गया, ऐसे ही होता है ना, ठीक है। तो इसका मतलब ये कि रिड्यूसिंग atmosphere जो था उसमें जो Primitive atmosphere था उसके अंदर यदि हम कहें कि origin of life, उसमें origin of life possible था, जीवन की उत्पत्ति वहां पर संभव थी, ठीक है। यानी जो Primitive atmosphere था, प्राचीनतम वायुमंडल था, उसमें जीवन की उत्पत्ति संभव थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर यह है, नोट करने वाला पॉइंट यहां पर यह है कि फ्री ऑक्सीजन एब्सेंट थी, क्लियर। और origin of life की केमिकल से एबायोजेनेसिस होना या केमिकल से लाइफ का बनना अपने आप, यह पॉसिबल था कहां पर? यह पॉसिबल था कहां पर? Primitive atmosphere में, ठीक है, क्लियर। तो इसका मतलब हम एक बात और आपको बता दूं कि जीवन की उत्पत्ति कहां पर हुई है, origin of life कहां पर हुआ है? वाटर में हुआ है। कहां हुआ है? वाटर में हुआ है। हम ऐसा कहते हैं कि जो वाटर है वो क्रेडल ऑफ लाइफ है, वो जीवन का पालना है। और मैं कह दूं आपसे आज बैठ के सबसे अधिक स्टेबल इकोसिस्टम जो है ना, अब आप बोलोगे सर ये इकोसिस्टम वर्ड का मतलब हमको समझ में नहीं आता है, हम कई बार सुने हैं, मैंने आपको भी बताया ना, फिजिकल एनवायरमेंट बताया मैंने आपको कि फिजिकल एनवायरमेंट में क्या होता है, क्या होता है, एक बार बोलो क्या होता है फिजिकल एनवायरनमेंट में, बोलते जाइए, मत देखिए आसपास के आसपास कौन लोग बैठे हैं, क्या सोचेंगे कि वीडियो देख के क्या बोल रहा है बच्चा।
बोलिए मेरे साथ बैठ के, फिजिकल एनवायरनमेंट में क्या होता है? Atmosphere का लोअर पार्ट होता है, हाइड्रोस्फीयर होता है और लिथोस्फीयर का अपर पार्ट होता है। ठीक है, जो कुछ वहां प्रेजेंट है सब फिजिकल एनवायरनमेंट में आ रहा है। ठीक है, अब इस फिजिकल एनवायरनमेंट से जो लिविंग बीइंग होते हैं, जीवित जीव होते हैं, वो इंटरेक्शन करते हैं, अनुन्य क्रिया करते हैं, और उस इंटरेक्शन से एक वर्किंग सिस्टम बनता है, एक काम करने वाला सिस्टम बनता है, उसे हम इकोसिस्टम कहते हैं। बस दैट्स ऑल। सांस ले रहे हैं, पानी पी रहे हैं, ये इकोसिस्टम का हिस्सा बन गए हैं। ठीक है ना। और मैंने कहा था आपसे कि इस प्रकृति में दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है, मैटर एंड एनर्जी। हमारा काम भी यही है, हमको लगता है कि हम बड़े महान हैं, हमारा काम भी यही है कि flow of energy and cycling of material. हम बने हैं कुछ पदार्थों से, जब तक जीवित हैं पदार्थ हमारी बॉडी में, मरने के बाद जमीन में मिल गए हो। Cycling of material, flow of energy, ठीक है, ऊर्जा लेते हैं हम, प्लांट में आता है, प्लांट का एनर्जी हमने लिया, एनिमल का एनर्जी हमने लिया, उसके बाद एनर्जी को हमने जो है अपनी बॉडी में स्टोर किया, कुछ हीट में चला गया अटके। तो एक्चुअली हमारा सारा वर्किंग सिस्टम काम ऐसे ही कर रहा है, flow of energy and cycling of material पे काम कर रहा होता है। जीवन की उत्पत्ति, origin of life कहां हुआ था? वाटर। अब वाटर में क्यों हुआ यह भी हम बात करते हैं। वाटर में क्यों हुआ? वाटर में इसलिए हुआ कि water is the best medium for chemical reactions. Water is best medium for chemical reaction. जैसे जैसे आप केमिकल रिएक्शन के दौरान आपने पढ़ा होगा एक्वस सॉल्यूशन, बढ़िया मीडियम है, temperature every 10 degree Celsius rise of temperature the rate of chemical reaction generally becomes twice और थ्राइस। हर 10 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ाने पर रासायनिक अभिक्रियाओं की दर, केमिकल रिएक्शंस का रेट 2 से 3 गुना बढ़ जाता है। छोटी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं हम ये। अब इसका मतलब अर्थ पहले गर्म रही होगी, ठीक है, उस अर्थ, उस गर्म अर्थ पर जो है वो जो वाटर रहा होगा वो लगभग उबलता वाटर रहा होगा, ठीक है, क्लियर। फिर धीमे धीमे टेम्परेचर कम होता चला गया। तो इसका मतलब शुरुआत में जब प्रिमिटिव अर्थ थी उसमें वाटर बॉडी जो बने थे उनके अंदर केमिकल रिएक्शन बड़े फास्ट होते थे, ठीक है। अब एक बात सुनिए, देखिए origin of life, the first life, first the life first time origin in water. Water को क्रेडल ऑफ लाइफ की कहते हैं। There is no life on moon, moon पर जीवन नहीं है क्योंकि वहां पे वाटर नहीं है, और ऑक्सीजन जो है वो origin of life के समय ऑक्सीजन atmosphere में प्रेजेंट नहीं था, ठीक है। अब यदि हम देखें कि हमारा अर्थ किस तरह का था, तो हमने आपसे कहा कि हम चलिए हम अर्थ का एक इमेज बनाते हैं, मैंने कहा ये हमारा अर्थ है। आप बोलोगे सर अब तो बिल्कुल हद हो गई है, तो नहीं ऐसा अर्थ तो हमने पहली बार कभी तो अमीबा दिख रहा है हमको, आप बोल रहे हो अर्थ है ये। अरे बेटा मैंने पानी निकाल दिया इसका पूरा। तुम खुद सोचो ना, हमारी अर्थ पर दो तिहाई जगह पर तो वाटर प्रेजेंट है, महासागर प्रेजेंट है, सारे महासागर हटा दो आप, पूरा वाटर आप हटा दो, तो गड्ढे गड्ढे बड़े बड़े होंगे या नहीं होंगे? जहां जहां गड्ढे गड्ढे दिखाई पड़ रहे हैं बड़े बड़े, वो क्या है? वो है महासागर, ओशियन से हाइड्रोस्फेयर। पानी निकाल दिया हमने। अब आप बोलोगे सर वाटर कैसे निकाल दिया आपने? क्योंकि इसलिए इसलिए निकाल दिया हमने कि हम हमको मालूम है कि हमारी अर्थ एक समय आग के तपते हुए गोले के समान थी। It's like a fireball के एक गर्म तपते हुए गोले के समान थी हमारी अर्थ। और आज भी अर्थ के बीच में जाएंगे आप, सेंटर में जाएंगे ना, तो तपता हुआ गोला ही है अर्थ, केवल ऊपरी हिस्सा ठंडा है इसका, जिसका तापमान कम है जीवन के लायक। तो इसका मतलब यह है कि कई यानी जब हम अब इमेजिन कर रहे हैं, हम एक हम कल्पना कर रहे हैं कि जिस, जिस, जिस समय अर्थ जो है वो तपता हुआ आग के गोले के समान थी, ऐसी रही होगी वो के, और जितना भी वाटर था वो सारा का सारा गैसेस फॉर्म में प्रेजेंट था। वाटर वेपर्स इंपॉर्टेंट थे पहले, है ना, अभी भी इंपॉर्टेंट है, अब परसेंटेज कम हो गया। अर्थ का टेम्परेचर अधिक था तो पूरा वाटर जो है वो कहां था, वो प्रेजेंट था कहां पर, वो प्रेजेंट था atmosphere में के। और होता क्या था कि atmosphere में वाटर का वेपर्स रिएक्ट किए, बादल बना और बादल से बारिश हुई के। और जैसे ही अर्थ पर बारिश हुई तो अर्थ जो है वो कैसी थी, अर्थ बिल्कुल गर्म तवे के समान थी। घर में कभी रोटी पकती है ना, देखना आप कि जो गर्म तवा होता है ना, एकदम गर्म तवा, मम्मी रोटी पका रही है जैसे है तो उसमें कुछ मत करना, आप दो तीन ड्रॉप पानी के डालना, आप देखोगे कि वाटर का ड्रॉप जो है वो तवे पे जाएगा और वो डांस करेगा थोड़ी देर और गायब हो जाएगा, बाउंस करेगा उसके ऊपर, वो बाउंस करेगा, गायब हो जाएगा। ठीक है, ज्यादा पानी जैसे आपने नल के नीचे तवा कर दिया तो एकदम जोर की आवाज आएगी और आपको जो है वेपर्स बनते हुए दिखाई पड़ेंगे। देखा होगा आपने, होता ना ऐसा। हमारी पूरी अर्थ ऐसे ही रही एक समय, पानी गिरता था वेपर्स बन जाया करता था, पानी गिरता था वेपर्स बन जाया करता था। और हर बार जब भी ऐसा हो रहा था, वैसे वैसे जब आपने तवे को पानी के नीचे रखा, एकदम वेपर्स उड़े उसके, देर तक रखा, तवे का तवा जो है उसका टेम्परेचर कम हो गया। हुआ या नहीं हुआ? वैसे ही अर्थ जो है उस पर बार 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 रेनफॉल होता रहा, और ये रेनफॉल भी जो है वो थाउजेंड्स मिलियंस ऑफ ईयर तक होता रहा। और फिर जैसे ही अर्थ का टेम्परेचर जो है वो 100 डिग्री सेल्सियस से कम हुआ, पहली बार वाटर, पहली बार वाटर जो है वो अर्थ पर आकर रुका। चलिए हमने कहा ये वाटर जो है अर्थ पे आके रुक गया, अर्थ हो गई गोल, ये वाटर बना दिया हमने, कहा ये वाटर है, ये अर्थ पे आके रुक गया, ठीक है, ये हो गई गोल, ऐसी तो अर्थ है ना, ठीक। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो है अब इस समय जब इमेजिन करते हैं जब पहली बार वाटर पानी आके रुका होगा अर्थ पे, अर्थ की सरफेस का टेम्परेचर मान लिया हमने कि 100 से कम था पर 90 था, तो उस समय वाटर जस्ट बॉइलिंग वाटर था, जैसे सूप होता ना, सूप, सूप के समान बॉइलिंग वाटर था। और जितने भी हमारे अर्थ क्रस्ट के, के, के केमिकल थे वे सारे केमिकल उस पानी में घुल गए। और अब क्या हो रहा था कि उबलता हुआ वाटर, केमिकल्स पानी और अर्थ की सरफेस के सारे केमिकल वाटर में आ गए के अब वो केमिकल रिएक्शन कर रहे हैं आपस आपस में मॉलिक्यूल टकरा रहे हैं, क्योंकि जितना टेम्परेचर हाई रहेगा उतना अधिक रिएक्शन बढ़ जाएगा, केमिकल रिएक्शन। और ऐसा होता रहा मिलियंस ऑफ ईयर तक ऐसा होता रहा। और एक दिन एक घटना घट गई, एक दिन एक घटना घट गई। क्या घटना थी वो? जीवन बन गया।
आप बोलोगे सर कहानी कुछ पच नहीं रही हमको ये, ठीक है, कहानी को पचाना पड़ेगा, समझना पड़ेगा इसको। के चलिए याद रखिए, यदि कोई पूछता आपसे कि फर्स्ट साइन ऑफ लाइफ क्या है, जीवन के पहले चिन्ह क्या है, यू शुड नो जीवन के पहले चिन्ह है वे मॉलिक्यूल जो अपने आप को मल्टीप्लाई कर सकते थे, न्यूक्लिक एसिड्स, ठीक है, इन्हें हम फर्स्ट साइन ऑफ लाइफ कहते हैं। These are the molecules, they can duplicate themselves, अपने इसी कॉपी तैयार कर सकते हैं। They are not independent life, ये स्वतंत्र जीवन नहीं है, but it is the beginning of the life, it is the beginning of the life, that is the first sign of life, ठीक है। कैसे बने होंगे अर्ली मॉलिक्यूल्स हम देख लेते हैं। तो एक काम कीजिए, पेन उठाइए, कॉपी उठाइए, जैसे जैसे मैं स्क्रीन पर आपको एक एक करके पॉइंट डिस्प्ले कर रहा हूं, उनको वैसे वैसे नोट करते जाइए। हम लोग एक फ्लो चार्ट बनाने वाले हैं, हम ये समझने वाले हैं कि हमारी अर्थ पर जीवन कैसे अपने आप से आया था, कैसे बना था जीवन, ठीक है। चलिए, सबसे पहले मैंने कहा कि गैसेस के, यानी जो primitive atmosphere था, प्राचीनतम वायुमंडल था, उसमें गैसेस क्या क्या थी? उसमें थी methane, ammonia, water vapours, hydrogen, carbides, CO2। लिखिए, अरे लिखिए बेटा लिखिए, आलस नहीं करना के नोट करते में आलस नहीं करना। ये बिल्कुल आप यदि सोच रहे हैं ना, मैं हमेशा बोलता हूं कि Biomentors से उस बच्चे को फायदा नहीं मिलेगा जो Biomentors को केवल एक यूट्यूब चैनल समझेगा या केवल एक जो है वो ऑनलाइन ऐसे क्लास की हम चलते फिरते कभी क्लास कर लिया ऐसा समझेगा, तो उसे बिल्कुल भी फायदा नहीं होगा। फिर सबसे अच्छा तरीका है कि आप जाइए और जो अपने आप को महा-, को बेस्ट ऑफ बेस्ट कहते हैं उनसे पढ़िए जाकर। वी आर नॉट, हम आपके लिए काम नहीं कर पाएंगे यदि आपको जो है वो आलस आता है क्लास में। ये समझ लीजिए कि ऑफलाइन कोचिंग है, Geetendra सर आपके साथ बैठे हुए हैं, आप मेरे, मैं आपके साथ में हूं, आप मेरे सामने हैं और हम दोनों गुरु शिष्य बात कर रहे हैं दूसरे से। क्या हम दोनों वन टू वन पढ़ रहे हैं कि जब आप ऐसा सोचेंगे ना तो आपको फायदा होगा बेटा के। ये मानकर चलिए मैं आपके साथ हूं, मेरे आपके दिल के तार जुड़े होना चाहिए, मेरे आपके बीच में एक बड़ा क्लोज कनेक्शन होना चाहिए, तभी आप सीख पाएंगे, तभी मैं सिखा पाऊंगा। मैं जादूगर नहीं हूं, और मैंने कहा ना, I am not the best, I am trying to become best. मैं सीख रहा हूं, सीख रहा हूं कि दिल के तार कैसे जोड़े जाते हैं, सीख रहा हूं कि मेरे बच्चे शिखर पे झंडा लगा के आते हैं या नहीं आते। मैं सीख रहा हूं आपके लिए काम करना और मेहनत से, शिद्दत से काम करना।
इसीलिए मैं जब आपसे कहता हूं नोट करो, करना आपको बिल्कुल ऑफलाइन क्लास समझना है इसको। आप बिल्कुल चार पांच घंटा जब Biomentors क्लास होता है आप अपने आप को सरेंडर कर दीजिए, जैसा हम बोल रहे हैं वैसा किए करते जाइए। बेटा मैं कह रहा हूं आपसे, फोड़ के आओगे एग्जाम में। हमारा कोई हिडन एजेंडा नहीं है, वी आर नॉट कमर्शियल, कोई हिडन एजेंडा नहीं है। हमारा सिर्फ एक एजेंडा है कि मेरा शिष्य, मेरा स्टूडेंट, मेरा कमांडो सिलेक्ट होना चाहिए और तुमको मेरे को गुरुदक्षिणा देना है बेटा, फ्री नहीं है कोचिंग के, आपको मुझे गुरुदक्षिणा देना है, आपका सिलेक्शन। क्लियर? चलिए, तो अभी आपसे मैंने कहा कि फिर नोट के मुद्दे पे आ गए हैं कि आपको नोट करना है। तो गैसेस का कॉम्बिनेशन लिखा आपने, methane, ammonia, water vapours, hydrogen, carbide, CO2 लिखा बेटा, ठीक है। चलिए अब एरो लगाते हैं, आगे लिखते हैं। इलेक्ट्रिक शॉक जो हमारा लाइटनिंग है उसकी बात की हमने यहां पे, ठीक है। लाइटनिंग से एनर्जी मिला, क्या मिला इससे हमको? एनर्जी मिला। वायुमंडल में, atmosphere में लाइटनिंग से हमको एनर्जी मिला, जिससे कि गैसेस आपस में atmosphere में भी रिएक्ट कर पा रही है, ठीक है। फिर वॉल्केनिक इरप्शन भी, देखो जहां पे भी हीट है, source of energy, volcanic eruption भी सोर्स ऑफ एनर्जी है, ठीक है। फिर ultraviolet radiation and cosmic rays, ultraviolet radiation, cosmic rays, they are also the source of energy, ये भी ऊर्जा का स्रोत है या नहीं है? है एनर्जी का सोर्स, ठीक है। अब क्या हो रहा है? इसके अलावा हमने आपसे कहा ना कि अर्थ एकदम गर्म थी और गर्म अर्थ पर क्या हो रहा था कि बार बार वाटर का इवोपरेशन हो रहा था, और उसके बाद जो है जब जब जितना वाटर का इवोपरेशन होगा उतना अधिक वाटर वेपर्स बनेंगे, और जितना अधिक वाटर वेपर्स बनेंगे उतने अधिक बादल बनेंगे, और जितने अधिक बादल बनेंगे उतना अधिक टप टप बरसा पानी, पानी होगा, रेनफॉल होगा, होगा या नहीं होगा, ठीक है। चलिए ये भी हमने कहा कि ऐसा होता रहा। फिर इससे क्या हुआ? इससे हुआ ये कि लगातार सोर्स ऑफ एनर्जी अवेलेबल था, different kind of chemical available थे, मीथेन था, अमोनिया था, वाटर वेपर था, हाइड्रोजन था, कार्बाइड था, सीओ था। इन्होंने एनर्जी के चलते वाटर, वाटर का मीडियम मिला इसको, और इन्होंने आपस में इंटरेक्शन किया, आपस में इन्होंने जो है रिएक्शन किया, और रिएक्शन हो सकता है, बिल्कुल मालूम हमको रिएक्शन होता है, ठीक है। बॉन्ड एक्सचेंज होंगे, इलेक्ट्रॉन एक्सचेंज होंगे, इसके रिएक्शन हुआ और इससे क्या बन गया, formation of simple organic molecule, जैसे कि ऑर्गेनिक एसिड बना, अमाइनो एसिड्स बने, ग्लाइसिन और लाइसिन जो है जो अमाइनो एसिड बने, शुरुआती अमाइनो एसिड ग्लाइसिन था, देन लाइसिन बना, उसके बाद फिर सिंपल शुगर बने। तो मतलब यह है कि इस इन, इन केमिकल से यदि एनर्जी प्रोवाइड करेंगे कंटिन्यूअसली, एक्वस मीडियम होगा, तो आप पाएंगे कि सिंपल अमाइनो एसिड बन सकते हैं, ऑर्गेनिक एसिड बन सकते हैं, सिंपल शुगर बन सकते हैं, ये बना, ठीक है।
और फिर धीमे धीमे ये सिंपल केमिकल्स अमाइनो एसिड आपस में क्रिया के किए तो प्रोटीन बन गया, ठीक है, ऑर्गेनिक एसिड क्रिया किए, फिर शुगर, सिंपल शुगर क्रिया किए तो पॉलीसेकेराइड बन गया, फैट बन गया, न्यूक्लियोटाइड बन गया, और थोड़े समय के बाद में डीएनए आरएनए भी बन गया। कहने का मतलब यह है कि सिंपल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल पहले बने और उनके आपस में रिएक्ट करने पर कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन हुआ। आप बोल रहे हो कि सर लिख तो लिया हमने, आपने बनाया, चार्ट पूरा होना चाहिए सबकी कॉपी में क्या, और मैं कभी भी आपसे बोल सकता हूं आपने नोट्स दिखाइए मेरे को, जो ऑफिशियल Biomentors के कमांडो से बेटा मैं आपसे किसी भी दिन बोल सकता हूं कि please show me your notes, क्या ठीक है, इस पर तो आपको बिल्कुल तैयार रहना सकते। और जो है हम जो है आप मान के चलिए बेटा कि आपको इसको बिल्कुल ऑफलाइन कोचिंग के समान ही लेना है आपको। यदि आपने इसको, मैं बार बार कहता हूं इस बात को के, ठीक है, हम लोग जो है वो कैरी मिनाटी बीबी के वाइन्स नहीं है, ठीक है, हम लोग ढिंचाक पूजा भी नहीं है, ठीक है, हम लोग जो है वो इंटरटेनमेंट चैनल नहीं है, हम लोग जो है वो मेगा ब्रांड्स भी नहीं है, हम लोग सिर्फ और सिर्फ यूट्यूब को इस्तेमाल करते हैं आप तक पहुंचने के लिए, ठीक है ना। इसलिए प्लीज है ना, बी सिंसियर। जो ले, लेवल ऑफ सिंसियरिटी एक ऑफलाइन कोचिंग में होता है वही आपको यहां पर रखना पड़ेगा, तभी हमको रिजल्ट मिलेगा। अब ये जो फ्लो चार्ट देखा हमने, इस फ्लो चार्ट के बाद हमें क्या ऐसा लगता है कि ये सही है? क्या कोई प्रूफ है इसका? बिल्कुल सही बात के मिलर एंड यूरे ने एक्सपेरिमेंट किया और बिल्कुल वैसी कंडीशन उन्होंने क्रिएट की जैसे कि Primitive atmosphere में थी, प्राचीनतम अर्थ में थी, जब अर्थ पर origin of life हुआ, वैसी कंडीशन उन्होंने क्रिएट की लेबोरेटरी के अंदर और सिद्ध कर दिया, बनाकर दिखाया। उन्होंने कहा कि बिल्कुल पॉसिबल है। इन्होंने इलेक्ट्रॉड का इस्तेमाल किया, इलेक्ट्रिकल स्पार्क किया, लाइटनिंग को प्रोड्यूस किया इन्होंने, इन्होंने पानी को लगातार उबाला, वाटर वेपर्स को उन्होंने प्रोड्यूस किया उन्होंने के, ठीक, और इन्होंने जो गैसेस कॉम्बिनेशन था, मीथेन हुआ, अमोनिया हुआ, वाटर वेपर्स हुआ, हाइड्रोजन हुआ, उस गैसेस कॉम्बिनेशन को उन्होंने इस्तेमाल किया जो Primitive atmosphere में था। और इसके बाद क्या देखा उन्होंने, उन्होंने देखा कि चलता रहा चलता रहा प्रयोग कुछ समय तक, और उसके बाद इनको फाइनली वाटर के अंदर इनको जो है वो simple sugar, amino acids, organic acid, वो केमिकल इनको मिल गए। जबकि इन्होंने शुरू में क्या यूज किया, जो Primitive atmosphere था वही कॉम्बिनेशन उन्होंने इस्तेमाल किया, ठीक है। और ये इस चीज को बता, देखो मिलर और ने तो एक्सपेरिमेंट करके प्रूफ किया, लेकिन इस कॉन्सेप्ट को देने वाले जो साइंटिस्ट थे वो थे Oparin और Haldane के। Oparin और Haldane ने बताया था the energy acting on the gases in the early atmosphere resulted in the formation of organic molecules के। Oparin और Haldane ने सबसे पहले यह बताया था कि प्राच की अर्थ पर जीवन कैसे बना रहे, बना हुआ, बना हुआ होगा, किस प्रकार से बनने की प्रोसेस रही होगी, यह बताया था Oparin और Haldane ने। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है।
अभी ये सोच के बिल्कुल भी मेरे को जज करने की कोशिश मत करना कि ये तो इवोल्यूशन है, ये वो। मैं कह रहा हूं आपसे, ये जब तक हम एक जीवन को क्रिएट नहीं कर लेंगे हम Biology में अंदर एंटर नहीं कर पाएंगे। अभी मेरे साथ चलिए के मैंने कहा ना कि कहानी जब शुरू होती है तो कहानी के पात्रों की जानकारी होना चाहिए के तो जब एक अच्छी गुड स्टोरी होती है तो you should know about the कि एक्टर्स क्या है उसके, कैसे क्या उसका प्लॉट था पूरा, यानी कहानी का पूरा का पूरा बैकग्राउंड क्या था, वो बैकग्राउंड तैयार कर रहे हैं यहाँ पर के। And entire biology is a beautiful story, it's a beautiful story के जिंदगी में आप कभी नहीं भूलेंगे ऐसी कहानी। चलिए, Oparin और Haldane ने जो है सबसे पहले ये बतलाया था कि जो ऊर्जा है वो एनर्जी जो है अर्ली atmosphere में जो गैसेस प्रेजेंट थी उस पर जो एनर्जी ने काम किया उससे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल बने होंगे, ऐसा बतलाया था Oparin और Haldane ने के। और इसको एक्सपेरिमेंट से प्रूफ किया Miller और यूरे ने, और ये दोनों के दोनों NEET के बड़े कॉमन क्वेश्चन है के। और देख रहे हैं आप कि Miller और यूरे का एक्सपेरिमेंट आप देख रहे हैं, इलेक्ट्रॉन दिखाई पड़ रहे हैं, गैसेस कॉम्बिनेशन दिखाई पड़ रहा है, वाटर वेपर्स दिखाई पड़ रहा है, पानी को हम उबाल रहे हैं लगातार, जो उसे हमारी अर्थ पर जिस तरह का एनवायरनमेंट था पूरा क्रिएट किया हमने। और फाइनली इनको क्या मिला, इन्होंने जो है वो सैंपल निकाला, कुछ समय के बाद उन्होंने वाटर का सैंपल निकाला और उसमें इनको जो है वो अमाइनो एसिड्स मिल गए, उनको इनको सिंपल शुगर मिल गया, ऑर्गेनिक एसिड्स मिल गए, ठीक है, सिद्ध हो गया कैसे जीवन बना होगा, ठीक है। ये एक्चुअल आप जो इमेज में देख रहे हैं ये एक्चुअल इक्विपमेंट है जिसका इस्तेमाल जो है वो Miller ने किया था, जिसका यूज जो है Miller और यूरे ने किया था, ये एक्चुअल इक्विपमेंट है, ठीक है, क्लियर। अब पूछा जाता है कई बार कि फर्स्ट लिविंग मॉलिक्यूल क्या था, कि प्रथम जीवित मॉलिक्यूल क्या था, तो याद रखिएगा कि डीएनए और आरएनए के, डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, आरएनए का फुल फॉर्म होता है राइबोज न्यूक्लिक एसिड। इन दोनों में पहले क्या कौन बनाया, तो याद रखिएगा आरएनए मॉलिक्यूल, जो आरएनए मॉलिक्यूल है ये डीएनए से पहले बने, के RNA molecule is the first nucleic acid के फर्स्ट फॉर्म्ड न्यूक्लिक एसिड के, ये सबसे पहले बने हुए न्यूक्लिक एसिड होते हैं। के आरएनए जो है वो सबसे पहले बने न्यूक्लिक एसिड होते हैं, इसलिए इवोल्यूशन को हम क्या बोलते हैं, इसलिए इवोल्यूशन को हम बोलते हैं आरएनए वर्ल्ड। इवोल्यूशन में हम एक आरएनए वर्ल्ड थ्योरी भी पढ़ते हैं, ठीक है, कि आरएनए वर्ल्ड जब हम पढ़ेंगे मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस पढ़ेंगे 12th क्लास के सिलेबस में, तब बात करेंगे, ठीक है। तो इतना याद रखिएगा कि जो न्यूक्लिक एसिड सबसे पहले बना था वो आरएनए था। ये मत सोचना कि एग्जाम में टेस्ट में क्वेश्चन नहीं दूंगा, यहां से मैं जितना पढ़ा रहा हूं हर हिस्से से टेस्ट में क्वेश्चन आ सकता है, क्लियर, ठीक है। तो मैंने क्या कहा आपसे कि जो आरएनए वर्ल्ड है वो ये बतलाता है कि RNA is one of the important chemical during the development of the life, evolution of the life के। और आरएनए जो है वो डीएनए की तुलना में मोर रिएक्टिव होता है, ठीक है। आरएनए एंजाइम के समान भी काम कर सकता है। और एंजाइम क्या होते हैं, प्रोटीन से बने होते हैं। एंजाइम क्या होते हैं, ऐसे फंक्शनल प्रोटीन होते हैं जो रिएक्शन को बढ़ा सकते हैं, जो रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा सकते हैं, ठीक है ना, क्लियर।
अब सबसे पहले ऐसा कहा जाता है कि सबसे पहले जब ये केमिकल्स आपस में मिले होंगे तो सिंपल ऑर्गेनिक केमिकल्स बने, देन कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक केमिकल बने, और फिर उन कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक केमिकल ने आपस में जो है वो जुड़े, वो वो जुड़े और जुड़ने के कारण उन्होंने फिर क्या किया, प्रिमिटिव फॉर्म ऑफ लाइफ के जीवन के प्राचीनतम चीजों को उन्होंने प्राचीनतम जीवन को बनाया। साइंटिस्ट कहते हैं कि सबसे प्रिमिटिव, मोस्ट प्रिमिटिव और एंसेस्ट्रल ऑर्गेनिज्म जो है वो है Progenote के। Progenote के इट इज द मोस्ट, ने ऐसा कहा जाता है कि सबसे प्राचीनतम जो जीव, ये याद रखिए Progenote है, ये प्रोकैरियोटिक नहीं है, Progenote के यानी कुछ न्यूक्लिक एसिड जो है प्रोटीन के एक कॉम्बिनेशन में जाके जुड़ गए वो, तो ये पहला बना हुआ जीव था के Progenote के। और ये इसने फोटोसिंथेसिस नहीं किया, इसने इसके आसपास ये वो कहां बना होगा, ये ये वाटर में बना होगा, पानी में बना होगा, अर्थ पर जो वाटर था महासागर उसमें बना। अब क्या था इसमें जो है वो तब लगातार यानी Progenote क्या था, उसमें प्रोटीन थे, कुछ न्यूक्लिक एसिड प्रेजेंट थे उसमें, और इसको कुछ चाहिए था केमिकल, इसको अपनी ग्रोथ के लिए केमिकल चाहिए था, वो आसपास पानी में अवेलेबल था, तो इसको फूड बनाने की रिक्वायरमेंट नहीं थी। तो धरती का जो पहला जीव था Progenote, वो कीमोहेटेरोट्रॉफ था, और इसका जो सोर्स ऑफ न्यूट्रिशन था वो था महासागर, सुपीसी, जिसमें सारे केमिकल प्रेजेंट थे, ठीक है। और इस समय चूंकि ये primitive atmosphere था, इस समय इस समय वायुमंडल में, atmosphere में फ्री ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं थी, तो इस समय इसमें एनारोबिक रेस्पिरेशन हुआ होगा, ठीक है, उससे CO2 भी निकली होगी, याद रखिएगा। ये प्राचीनतम जो है वो बता रहा हूं कि जो एंशिएंट समय कि कैसे जीवन बना होगा, ठीक है, उसके बारे में हमने बात किया, ठीक है। देन उसके बाद ग्रेजुअली धीमे धीमे डेवलपमेंट ऑफ सेल हुआ, Progenote हुआ, उसके बाद उसमें कुछ एक लिपिड जुड़ा, लिपिड की मेम्ब्रेन बनी, ठीक है। तो ये सब डिटेल में देखेंगे हम जब इवोल्यूशन पढ़ेंगे तब। अभी हमने क्या कहा कि ये Progenote से फिर धीमे धीमे समय के साथ साथ जो है कई जो है वो thousands of years, million of year के बाद में ये फाइनली कन्वर्ट हुआ किसमें, एक सेल में कन्वर्ट हुआ ये, ठीक है। आज भी आज भी हमारी अर्थ पर सबसे जो ओल्डेस्ट फॉसिल्स हैं, जो इमेज में आपको दिखाई पड़ रहे हैं, they are the oldest fossil, जिनको हम स्ट्रोमेटोलाइट कहते हैं, ये प्रोकैरियोटिक सेल हैं और ये बिल्कुल चट्टान के समान दिखाई पड़ते हैं उनके, और इनमें न्यूक्लियस या ऑर्गेनेल नहीं होता है, और बेसिकली ये इन्हें हम ओल्डेस्ट फॉसिल फॉसिल कहते हैं, यानी ये they are the now they are fossils, पर एक समय ये प्रोकैरियोटिक सेल्स के समूह थे, ग्रुप थे ये, ठीक है ना। फिर साइंटिस्ट कहते हैं कि सबसे पहले जो सेल्स बनी होंगी, प्राचीनतम सेल बनी होंगी, वो सेल्स, क्योंकि हमारे दिमाग में एक कॉन्सेप्ट है कि ऑटोट्रॉफ होगा तो हेटेरोट्रॉफ सर्वाइव करेगा, मतलब एक जीव अपना फूड खुद बनाएगा, उसको उस फूड को लेकर दूसरा जीव सर्वाइव करेगा। बिल्कुल सही, आज के समय में यही पॉसिबल है। यदि ग्रीन प्लांट्स नहीं होंगे ना तो हम सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। लेकिन पहले के समय बात कुछ और थी। पहले क्या था, सब यानी इस अर्थ पर सबसे पहले जो जीव बने थे ना वो थे कीमो केमिकल खाते थे, हेटेरोट्रॉफ थे, अपना भोजन खुद नहीं बनाते थे। के यानी अर्थ पर सबसे पहले जो जीव बने थे वो कीमो हेटेरोट्रॉफ थे वो, ठीक है।
तो, अ, अर्ली सेल जो थी वो कीमो हेटेरोट्रॉफ को शो करती थी। उसके बाद काफी समय के बाद में ऑटोट्रॉफ ऑर्गेनिज्म जो है वो उद-, उनका उदय हुआ के। तो first cells were heterotroph eating the energy rich molecule in the early oceans. Only when they had eaten most of the available food did autotroph start to become abundant. सोचिए, सारा कुछ खेल इसी बात का है कि एक वक्त ऐसा आया कि ये जो है कीमो हेटेरोट्रॉफ थे, इन्होंने समुद्र के अंदर का मोस्ट ऑफ द न्यूट्रिशन खा गए ये। अब क्या, अब तो है ही नहीं। तो फिर सोचिए, फिर इवोल्यूशन ने एक कर-, करवट बदली, कहानी का दूसरा पक्ष शुरू हुआ। अब यहां पे लगा इनको कि भैया अब तो केमिकल खत्म हो रहा है, अब तो मर जाएंगे सारे के सारे, क्या किया जाए? प्रकृति में चमत्कार हुआ, अब इन्होंने ऑटोट्रॉफ जीवों को उत्पन्न कर लिया। ऑटोट्रॉफ खुद के लिए फूड बनाते हैं, दूसरे के लिए भी फूड बनाते हैं, ठीक है। देन ऑटोट्रॉफ आए। अब ऑटोट्रॉफ जीव ने क्या किया, इन्होंने जो है वो CO2 को लिया इन्होंने, और इन्होंने जो है वो वाटर मॉलिक्यूल को लिया इन्होंने, शुगर को बनाया इन्होंने, और उस शुगर को बनाने के बाद क्या किया इन्होंने, इन्होंने जो है वो ऑक्सीजन को रिलीज करना शुरू किया। और ऑक्सीजन जो थी वो एक रिएक्टिव गैस थी, और ये जो ऑटोट्रॉफ जीव थे ना, इन्होंने बड़ा काम किया, इन्होंने जो है वो ऑक्सीजन को बनाया, इतना बनाया, इतना बनाया कि हमारा atmosphere रिड्यूसिंग से ऑक्सीडाइजिंग हो गया, ठीक है। और शुरुआती जो ऑक्सीजन थी वो रिएक्टिव गैस थी, ये कई सारे अर्ली ऑर्गेनिज्म के लिए टॉक्सिक थी। तो इसका मतलब ये हुआ कि when oxygen concentration become significant about 2 billion years ago, organism either become extinct और adapted to the aerobic respiration. सोचिए, कहानी ये कहती है कि 2 बिलियन वर्ष पहले के जो ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन था वो बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गया कि जीवों के पास दो चॉइस थी, ऑर्गेनिज्म के पास there are only 2 choices, या तो मर जाओ या बदल जाओ, या तो एक्सटिंक्ट हो जाओ या फिर आप एडॉप्ट करके चेंज करो अपने अंदर के। तो उन्होंने चेंज किया कई जीवों ने के, और एरोबिक रेस्पिरेशन अस्तित्व में आया, एग्जिस्टेंस में आया। है ना मजेदार स्टोरी, ठीक। फिर धीमे धीमे समय के साथ साथ क्या हुआ, पहले प्रोकैरियोटिक सेल बने, उसके बाद यूकैरियोटिक सेल बने। अब ये प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल में फर्क क्या होता है हम आगे बात करेंगे। अब इतना समझ लो आप कि प्रो मतलब होता है प्रीमिटिव, प्राचीनतम, याद रखना पूछूंगा बाद में, ठीक है। और यू मतलब होता है न्यू, एडवांस, ठीक है, न्यू या एडवांस, ठीक है, ठीक है। और कैरियो मतलब होता है न्यूक्लियस, ठीक है, ऐसी सेल्स जिनमें कि प्रिमिटिव टाइप का न्यूक्लियस है वो प्रोकैरियोटिक सेल है, और जिनमें एडवांस या नए तरह का न्यूक्लियस है वो यूकैरियोटिक सेल है। अब इन दोनों में क्या फर्क है आगे बात करेंगे। अभी हमने कहा कि यूकैरियोटिक सेल जो है वो they are more evolve cells, उनके पास माइटोकॉन्ड्रिया होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है, अलग अलग तरह के सेल ऑर्गेनेल्स होते हैं यूकैरियोटिक सेल में। प्रोकैरियोटिक में नहीं होता, प्रोकैरियोटिक में केवल राइबोसोम होता है, ठीक है।
तो यूकैरियोटिक सेल का उदय हुआ, ठीक है, और फाइनली फिर हम कहते हैं कि पहला, यानी इस अर्थ का पहला मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के पहला ऐसा जीव जो कई सारी कोशिकाओं के समूह से, कई सारी सेल्स के ग्रुप से बना हुआ था, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म था, वो 750 मिलियन ईयर्स एगो बना। कब बना वो? 750 मिलियन ईयर्स एगो बना वो, ठीक है ना, क्लियर। देन उसके बाद तो हम जानते हैं फिर तो कहानी बदल गई, उसके बाद तो जो है इवोल्यूशन होता चला गया और एक दिन, एक दिन फटा पोस्टर निकला हीरो, राइट। सोचिए इस अर्थ के, के पर जो है वो एक, एक दिन जो है वो होमो सैपियंस का उदय हुआ, के हीरो है या विलेन है, कई बार फिल्मों में हीरो विलेन भी होता है, तो होमो सैपियंस का उदय हुआ। तो ये पूरा और, और ये सारी कहानी शुरू कहां से हुई है? ये पूरे ने आज हम जो है ना, ये पूरी कहानी शुरू हुई कब? Primitive atmosphere, बिजली का चमकना, समुद्र में केमिकल का रिएक्शन करना, के फिर शुरुआती केमिकल्स का बनना, कॉम्प्लेक्स केमिकल का बनना, फिर Progenote का बनना, प्रोकैरियोटिक का बनना। अरे हम इतनी लंबी स्टोरी के बाद पिक्चर में आए हैं हम, क्लियर। अब ये आपके सामने जियोलॉजिकल टाइम स्केल है के, तो जियोलॉजिकल टाइम स्केल क्या कहता है? ये बतलाता है आपको कि किस काल में क्या हुआ होगा। तो अभी इसको याद करने की जरूरत नहीं है, अभी केवल मैंने इंडिकेटिव दिखाया कि ये भी हमारे सिलेबस में है, इंपॉर्टेंट है, पढ़ेंगे आगे हम, जब इवोल्यूशन पढ़ेंगे तब इसको हम ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है ना, क्लियर। तो अब हम एक बात समझ गए, हम क्या समझ गए? हम समझ गए हैं कि हमारी अर्थ पर सेल कैसे आया। अब हम ये बात समझ चुके हैं कि हमारी अर्थ पर कोशिका या सेल कैसे आया, कैसे वो प्रकट हुआ, ये बात हमको आप समझ में आ चुकी है। यानी अब कोई बोलता है सेल कैसे, अब आपके पास आपको पता है मैटर क्या होता है, एनर्जी क्या होता है, सेल का उदय कैसे हुआ, कैसे सेल बना है, तो आपके दिमाग में एक कॉन्सेप्ट है कि सेल रट रहे हैं डायरेक्ट, अब सेल बना कैसे, इस बारे में हमको बहुत सारी चीजें हमको मालूम है यहाँ पे, ठीक है ना, क्लियर। तो अब तो लेक्चर के सबसे आखिर में केवल एक बात कहना चाहूंगा मैं, केवल केवल आप अपना दिमाग लगाएंगे, कंटेंट को पढ़ेंगे ना, तो आप सीखेंगे। तो आप कितना सीखेंगे? आप सीखेंगे 60 से आप 70% सीखेंगे, ठीक है। When you put your brain and your soul together, ठीक है, अपना मन, अपनी आत्मा और अपना मस्तिष्क सब साथ लगाएंगे आप और चीजों को समझेंगे, 100% आप 100% से भी ऊपर आप स्कोर करेंगे आपके, मतलब आपके पास बहुत इंफॉर्मेशन होगी, you, you can score 100% के, and knowledge is more than 100% रहेगा आपके पास। तो हमेशा जब पढ़ते हैं ना बेटा, तो पढ़ने को जो है वो सजा मत समझिए, पढ़ने को सजा मत समझिए, मजा समझिए। सीखने मिल रहा है हमको, जानने मिल रहा है हमको। जब ये हमारी सोच रहेगी ना तो हम आगे चीजों को अच्छे से समझ पाएंगे और हम पूरे साल अपने आप को मोटिवेट रख पाएंगे। और मेडिकल एंट्रेंस की तैयारी भी एक मैराथन रेस के समान होती है कि शुरू में पढ़ दौड़ते रहिए दौड़ते रहिए, लेकिन एकदम ऐसा होता है कोई बच्चे क्या करते हैं, शुरू शुरू में जोश में खूब सारा पढ़ेंगे, बाद में पढ़ाई कम करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। आपका पूरा मोमेंटम पूरे समय साल भर आपका मेंटेन रहना चाहिए। साल भर आप अपने आप को पथ पर रखें और एक साल तक सारे के सारे डिस्ट्रैक्टिंग फैक्टर्स जो आपको डिस्ट्रैक्ट करते हैं आपके पाथ से, उनको बाय बाय कर दीजिए, उनको पॉज कर दीजिए कि भैया हमारे पास कोई समय नहीं है, ना तो रिलेशनशिप के लिए समय है, ना टाइम पास के लिए कोई समय है, हमारे पास कोई समय नहीं है, हमारे पास समय है सिर्फ करियर बिल्डिंग के लिए और एक साल के बाद बात करेंगे हम, ठीक है। अभी आपको स्केप वेलोसिटी बढ़ाना है, अपने आप को लॉन्च करना है और आपको कुछ नहीं के ऑर्बिट से निकलकर कुछ बन जाने के ऑर्बिट तक पहुंचना है। कुछ नहीं के ऑर्बिट से निकल के कुछ बन जाने के ऑर्बिट तक पहुंचना है। पहचान बनानी है अपनी। और याद रखना एक स्टेटमेंट जो मैं आपके बेस से आज कह रहा हूं पहली बार, कभी-कभी जी जलाने से जिंदगी रोशन आती है। ये गोल्डन स्टेटमेंट है, ये जिंदगी का सारा सार है। कभी-कभी जी जलाने से जिंदगी रोशन आती है। गांठ बांध लीजिए इसको। आज की जो, जो मेहनत है, आज का जो कष्ट है, कल की चमक है वो। All the best.